Hello DAVians, welcome to DAV Guru. अभी हम लोग क्लास एट का Social Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि चैप्टर नंबर 5 Agriculture को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। part 1 अगर आपने नहीं देखा है तो पिन कमेंट में उसका लिंक है, उसको जरूर देख लीजिएगा। अब तक ये सभी वीडियोस आपको DAV GURU के PLAYLIST में मिल जाएंगे। यहाँ पर सभी videos subject wise, class wise categorize करके रखे गए हैं ताकि किसी वीडियो को खोजने में आपको परेशानी ना हो। अब आप मेरे साथ लाइव क्लास कर सकते हैं अनअकैडमी पे। इसके लिए आप मुझे अनअकैडमी पे सर्च कर लीजिएगा। मेकी मनीष लिखने से सबसे ऊपर मेरा प्रोफाइल आ जाएगा। यहाँ से मुझे फॉलो कर लीजिएगा ताकि जितने भी क्लासेस होते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो कोड एम एम लाइव जरूर यूज़ कीजिएगा, इससे आपको अप टू 25% का ऑफ मिलेगा। तो चलिए ब्रेन मैपिंग के साथ क्लास को शुरू करते हैं। part 1 में हमने चैप्टर का इंट्रोडक्शन देख लिया था, इंपॉर्टेंस ऑफ Agriculture भी हमने पढ़ लिया था, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Agriculture को अफेक्ट करते हैं ये भी हमने पढ़ लिया था। ब्रॉडली दो तरह के फैक्टर्स होते हैं, फिजिकल एंड ज्योग्राफिकल फैक्टर्स और दूसरा इकोनॉमिक फैक्टर्स। आज हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Agriculture. दो टाइप के Agriculture होते हैं, सबसिस्टेंस Agriculture और दूसरा कमर्शियल Agriculture. दोनों को अच्छे से समझेंगे। उसके बाद हमारा टॉपिक होगा मेजर क्रॉप्स। तीन तरह के क्रॉप्स होते हैं मेजरली, तीनों को अच्छे से पढ़ेंगे। और सबसे अंतिम टॉपिक होगा एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट। आज हम लोग इस क्लास में यानी कि part 2 में इतने सारे टॉपिक्स को कवर कर लेंगे। इसके आने वाले टॉपिक्स, इसके बाद के जितने टॉपिक्स होंगे उसको part 3 में पढ़ेंगे। अगर आपको part 3 भी चाहिए तो कमेंट में जरूर लिखिएगा।
तो चलिए हमारे आज के सबसे पहले टॉपिक पर आते हैं, that is type of agriculture. Agriculture यानी कि कृषि कितने प्रकार का होता है, यहाँ पर हम अच्छे से समझेंगे। हम जानते हैं कि पूरी दुनिया का एनवायरमेंटल कंडीशन बदलते रहता है, ये फिक्स नहीं रहता है। इसी वजह से पूरे दुनिया में हमें अलग-अलग तरह का Agriculture पैटर्न देखने को मिलता है। मतलब हर जगह अलग-अलग तरह की फसलें उगाई जाती है। ये इस पर डिपेंड करता है कि उस जगह का टेरेन कैसा है, मतलब जो Agriculture फील्ड है, जो खेत है वो किस टाइप का है, खेत मैदानी इलाके में है कि पहाड़ पर है, उस जगह का क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है, मतलब वहाँ पे गर्मी ज़्यादा पड़ती है या ठंड ज़्यादा पड़ती है या बरसात ज़्यादा होती है, और किसान का इकोनॉमिक बैकग्राउंड कैसा है, मतलब किसान के पास पैसा कितना है, कितना पैसा वो पूंजी की तरह खेती में इस्तेमाल कर सकता है। इसी बेसिस पर Agriculture को ब्रॉडली दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक है सबसिस्टेंस Agriculture और दूसरा है कमर्शियल Agriculture. इन दोनों टाइप के Agriculture को पहले हम एक एक लाइन में समझा देते हैं, डिटेल में तो वैसे हमें पढ़ना ही है। सबसिस्टेंस Agriculture उस टाइप के Agriculture को कहते हैं जो कि लो स्केल पर होता है, छोटे स्तर पर होता है, और कमर्शियल Agriculture उस टाइप के Agriculture को कहते हैं जो कि लार्ज स्केल पर होता है, बड़े स्तर पर होता है। अब चलिए फर्दर क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। Agriculture को मेनली दो कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया, पहला है सबसिस्टेंस Agriculture और दूसरा है कमर्शियल Agriculture. अब देखिए पहला सबसिस्टेंस Agriculture, इसके तीन टाइप्स होते हैं, नोमैडिक हर्डिंग, दूसरा है शिफ्टिंग Agriculture और तीसरा है इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture.
और कमर्शियल Agriculture के चार टाइप्स होते हैं। पहला है एक्सटेंसिव Agriculture, प्लांटेशन Agriculture, तीसरा लाइव स्टॉक रैंचिंग और चौथा डेयरी फार्मिंग। इन सभी Agriculture टाइप्स में से कुछ के बारे में आप ऑलरेडी जानते होंगे। आप किसके किसके बारे में जानते हैं, क्या जानते हैं, कमेंट में बताइएगा। अब चलिए सबसे पहले सबसिस्टेंस Agriculture के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। उसके बाद इसके तीनों टाइप्स को पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग कमर्शियल Agriculture पर चलेंगे। सबसिस्टेंस Agriculture, चलिए जानते हैं कि सबसिस्टेंस Agriculture होता क्या है। It is the earliest type of farming which is carried out at small scale by a farmer to grow food for personal और कम्युनिटी कंजम्पशन। एक लाइन में आप इसको ऐसे डिफाइन भी कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको अंडरलाइन भी कर लीजिएगा। सबसिस्टेंस Agriculture एक अर्लीस्ट टाइप ऑफ फार्मिंग है, मतलब पुराने जमाने में भी लोग इस तरह की खेती किया करते थे। ये स्मॉल स्केल पर होता है, मतलब छोटे स्तर पर होता है, और किसान इसके थ्रू फूड ग्रो करता है। किसके लिए? अपने यूज के लिए और अपने कम्युनिटी के यूज के लिए। इस तरह के Agriculture में किसान अलग-अलग तरह की फसलें उगाते हैं और कौन सी फसल उगाई जाएगी ये इस पर डिपेंड करता है कि उनके फैमिली का या उनके कम्युनिटी का क्या नीड है। अगर उनको लगता है कि उनके फैमिली या उनके कम्युनिटी को चावल चाहिए तो वो लोग धान उगा लेते हैं। अगर उनको लगता है कि उनको गेहूं चाहिए तो वो लोग गेहूं उगा लेते हैं। बहुत से फार्मर्स कभी-कभी ट्रेडिंग भी कर लेते हैं जब उनके पास जरूरत से ज्यादा क्रॉप्स या लाइव स्टॉक हो जाता है। मतलब जब जरूरत से ज्यादा उनके पास अनाज हो जाता है या जरूरत से ज्यादा पशु हो जाते हैं तो वो लोग उनको बाजार में बेच भी देते हैं और फिर उनको बेचने के बाद जो पैसा मिलता है उससे अपनी जरूरत के दूसरे चीजों को वो लोग खरीद लेते हैं। इस तरह का Agriculture अभी भी दुनिया के ऐसे हिस्सों में एग्जिस्ट करता है जो कि लेस डेवलप्ड है, जहां पर विकास अच्छे से नहीं हुआ है। सबसिस्टेंस Agriculture के तीन टाइप्स हमें पढ़ने हैं, जिसमें कि सबसे पहला है नोमैटिक हर्डिंग, दूसरा है शिफ्टिंग Agriculture और तीसरा है इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture. तो चलिए जानते हैं नोमैटिक हर्डिंग होता क्या है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग झुंड बनाकर माइग्रेट करते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। उनके पास उनका एनिमल्स भी होता है और वो लोग एनिमल्स के लिए चारा खोजते रहते हैं और चारा खोजते खोजते घूमते रहते हैं। ऐसे लोग जनरली गाय भैंस पालते हैं, भेड़ों को पालते हैं, बकरियों को पालते हैं, ऊंट पालते हैं और याक पालते हैं। इनसे उनको बहुत से प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि उनको मिल्क मिलता है, स्किन मिलता है, मीट और ऊल मिलता है। ऐसे लोग कॉमनली आपको central and western Asia, east and south west Africa और नॉर्दर्न यूरेशिया में देखने को मिल जाएंगे। और इंडिया में भी ऐसे लोग पाए जाते हैं। भोटियाज और गुज्जर नाम के नोमैडिक ट्राइब्स हैं जो कि हिमालय में रहते हैं। वो लोग भी इसी तरह से घूमते रहते हैं अपने पशुओं को लेकर और उनके लिए चारा खोजते रहते हैं।
सबसिस्टेंस Agriculture का दूसरा टाइप है शिफ्टिंग Agriculture. इसके बारे में आपने क्लास 5 में भी पढ़ा होगा। शिफ्टिंग Agriculture क्या होता है पहले समझा देते हैं, उसके बाद इसको रीड कर लेंगे। इस तरह के Agriculture में किसान किसी ज़मीन पर खेती करते हैं, तब तक खेती करते हैं जब तक इसका फर्टिलिटी खत्म नहीं हो जाता।
जब इसका फर्टिलिटी खत्म हो जाता है, जब इसकी उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाती है, तो किसान इस ज़मीन को छोड़कर दूसरे ज़मीन पर चले जाते हैं। वहाँ के जंगल काटते हैं, वहाँ के पेड़ काटते हैं और वहाँ पर फिर से खेती करना शुरू करते हैं। जब यहाँ का भी फर्टिलिटी रेट खत्म हो जाता है, जब यहाँ का उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाता है, तो फिर किसान इस ज़मीन को भी छोड़ देते हैं और दूसरे ज़मीन पर चले जाते हैं, वहाँ के पेड़ काटते हैं और वहाँ पर भी खेती करने लगते हैं। वही यहाँ पर बताया गया है कि शिफ्टिंग Agriculture को स्लैश एंड बर्न Agriculture भी कहा जाता है, क्योंकि लोग इसमें इस तरह की खेती करने के लिए पेड़ों को स्लैश कर देते हैं, उसको काट देते हैं और उसको जला देते हैं, उसके बाद वो Agriculture करते हैं। जब वहाँ की मिट्टी का फर्टिलिटी खत्म हो जाता है, उपजाऊ शक्ति खत्म हो जाती है, तो लोग उस ज़मीन को अबेंडन कर देते हैं, उस ज़मीन को छोड़ देते हैं और फिर दूसरे प्लॉट पर मूव कर जाते हैं, एक नई ज़मीन खोज लेते हैं, वहाँ के पेड़ काटते हैं और वहाँ पर खेती करने लगते हैं। इस तरह की खेती में लोग सिंपल टूल्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कुदाल हो गया, खुरपी हो गया, हंसिया हो गया, कुल्हाड़ी हो गया, ये सब चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। बड़े बड़े मशीनरी जैसे कि ट्रैक्टर, थ्रेशर, इन सब का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इस तरह की खेती में पर हेक्टेयर यील्ड कम होती है। यील्ड कहने का मतलब क्या हुआ? यील्ड का मतलब होता है उपज। पर हेक्टेयर जो उपज होती है काफ़ी कम होती है। जो लोग शिफ्टिंग Agriculture करते हैं वो सेटल्ड लाइफ नहीं जी पाते हैं। सेटल्ड लाइफ जी कैसे पाएंगे, क्योंकि उनको तो मूव करते रहना पड़ता है। इस तरह की खेती उन क्षेत्रों में ज़्यादा होती है जहाँ पर डेंस फॉरेस्ट पाए जाते हैं, जहाँ पर घने जंगल पाए जाते हैं। उन्हीं जंगलों में लोग जंगलों को काट कर खेत बनाकर खेती करने लगते हैं। एग्जाम्पल के लिए tropical Africa, south east Asia और इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के कुछ पार्ट्स में ऐसी खेती की जाती है। वहाँ पर जो जंगल है उसमें ऐसी खेती की जाती है। कई सारे फसल जैसे कि कसावा, मेज, स्वीट पोटैटो, टपियोका, ये सब कुछ ऐसे फसल है जो कि शिफ्टिंग Agriculture के थ्रू उगाए जाते हैं। इस वाले do you know में देखिए झूमिंग के बारे में बताया गया है। झूमिंग को झूम Agriculture भी कहते हैं। झूमिंग एक टाइप का शिफ्टिंग Agriculture ही होता है जो कि north east India specially Mizoram में प्रैक्टिस किया जाता है। ये एक प्रिमिटिव मेथड है, मतलब बहुत पुराना मेथड है। आदि मानव इस तरह से खेती किया करते थे जिसमें कि लैंड और क्लाइमेट की मदद से वो अपने फूड की ज़रूरतों को पूरा करते थे और वो जंगल में ही रहा करते थे, जंगल का ही हैबिटेट शेयर करते थे। सबसिस्टेंस Agriculture का तीसरा टाइप है इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture. अब देखिए सबसिस्टेंस Agriculture में ही एक वर्ड लगा दिया है इंटेंसिव। इंटेंसिव का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को मैक्सिमम कैपेसिटी के साथ करने को हम लोग इंटेंसिव कहते हैं। इसका मतलब भी वही है। अगर सबसिस्टेंस Agriculture को मैक्सिमम कैपेसिटी के साथ किया जाए ताकि मैक्सिमम आउटपुट मिल सके, इस तरह की खेती को, इस तरह की Agriculture को ही इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture कहा जाता है। वही यहाँ पर बताया गया है कि इस तरह के Agriculture में per unit land high output मिलता है, मतलब ज़्यादा फसल का उत्पादन होता है कम ज़मीन होने के बावजूद भी।
सबसिस्टेंस Agriculture का नेचर अब बदल चुका है, पहले जैसा नहीं रहा, इसीलिए अब हम इसको सबसिस्टेंस नहीं कह सकते हैं, इसीलिए अब हम इसको कहते हैं इंटेंसिव सबसिस्टेंस। अब इस टर्म को देखिए, इंटेंसिव सबसिस्टेंस। इस टर्म का इस्तेमाल ऐसे Agriculture को डिस्क्राइब करने के लिए किया जाता है जिस तरह के Agriculture में छोटे-छोटे प्लॉट्स पर खेती की जाती है और थिकली पॉपुलेटेड एरियाज में खेती की जाती है। थिकली पॉपुलेटेड एरियाज का मतलब क्या हुआ? जहाँ पर ज़्यादा लोग रहते हैं, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन होता है। और हम बताए थे कि जहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन होता है वहाँ पर सबके पास छोटा-छोटा खेत होता है, और अगर लोग उन छोटे-छोटे खेतों में ऐसी खेती करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट मिल सके, ज़्यादा से ज़्यादा फसल का उत्पादन हो सके, तब हम लोग इस तरह की खेती को क्या कहेंगे? हम लोग कहेंगे इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture. ऐसी खेती स्पेशली मानसून रीजन्स में होती है, मतलब जहाँ पर मानसून आता है, जैसे कि एशिया का साउथ पार्ट, एशिया का साउथ ईस्ट पार्ट और ईस्ट एशिया। ये सब एशिया के ऐसे पार्ट्स हैं जहाँ पर मानसून आता है और इन्हीं पार्ट्स में इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture होता है। लेकिन यहाँ पर एक सवाल आता है, आखिर सबसिस्टेंस Agriculture को इंटेंसिवली करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? आखिर लोग क्यों इतना मेहनत करते हैं ताकि छोटे से खेत में ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट मिल सके? इसका रीज़न है कि किसान लैंड हंग्री होते हैं, उनके पास ज़मीन कम होती है और लोग ज़्यादा होते हैं। इसी वजह से जितना भी टिलेबल लैंड होता है, जहाँ जहाँ पर भी उनके पास ऐसा खेत होता है जिस पर खेती की जा सकती है, उसका इस्तेमाल वो Agriculture के लिए करते हैं, उसका इस्तेमाल फसलों का उत्पादन के लिए करते हैं। इस तरह से वो लोग अपने लैंड का इंटेंसिव यूज़ करते हैं, पूरी तरह से उसका इस्तेमाल करते हैं। उस पर मल्टीपल क्रॉपिंग किया जाता है, कई सारी फसलें लगाई जाती हैं साल भर में। Heavy use of manual labour किया जाता है, मतलब लोग खुद जाकर खेतों में काम करते हैं बहुत बड़ी संख्या में। और बहुत कम ऐसा होता है कि लोग अपने खेतों में मशीन्स का इस्तेमाल और अलग-अलग वैरायटी के मैन्योर और फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कर पाते हैं। इसके दो रीजन्स होते हैं। पहला ये कि किसानों के पास उतना पैसा नहीं होता है कि वो मशीनरी, अच्छी वैरायटी का मैन्योर और अच्छे वैरायटी का फर्टिलाइजर्स यूज़ कर सकें। और दूसरा रीजन ये होता है कि लो स्केल की खेती में इन सब का ज़रूरत कम ही पड़ता है, बहुत कम ऐसा समय होता है कि मशीन लाना पड़े, लोग खुद ही काम कर लेते हैं। लेकिन अगर हम पिछले कुछ दशकों की बात करें तो इंटेंसिव Agriculture में काफ़ी कुछ बदलाव देखने को मिला है। इसका पहला रीज़न है मैकेनाइजेशन, मतलब इस तरह की खेती में भी मशीन्स का इस्तेमाल किया जाने लगा। और दूसरा रीज़न है इम्प्रूव्ड सीड्स एंड फर्टिलाइजर्स, मतलब अच्छी किस्म के खाद और बीज का इस्तेमाल किया जाने लगा। बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture को अडॉप्ट कर चुके हैं, जैसे कि चाइना, इंडिया भी उनमें से एक है, जापान, मलेशिया, कोरिया, फिलीपींस और ताइवान। तो फाइनली हमने सबसिस्टेंस Agriculture के बारे में पढ़ लिया और इसके तीनों टाइप्स के बारे में पढ़ लिया। अब हमें पढ़ना है कमर्शियल Agriculture के बारे में।
कमर्शियल Agriculture के बारे में हम आपको क्या बताए थे कि कमर्शियल Agriculture उस तरह के Agriculture को कहते हैं जो कि लार्ज स्केल पर होता है। वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है। Commercial agriculture is typically done on very large scale with the purpose of selling the product in the market to make profits. इसको आप अंडरलाइन कर लीजिएगा, एक्सप्लेन करने के लिए एग्जाम में बोला जाए तो आप इतना लिख सकते हैं। कमर्शियल Agriculture जो होता है वो वेरी लार्ज स्केल पर होता है, बहुत बड़े स्तर पर होता है, बहुत बड़े खेत में एक साथ खेती की जाती है और इसका मेन पर्पस होता है कि जो प्रोडक्ट निकले खेत से उसको सेल करना मार्केट में और उसको सेल करके प्रॉफिट कमाना। जबकि इससे पहले का जो Agriculture टाइप था सबसिस्टेंस Agriculture, उसका क्या मकसद था? उसका मकसद केवल इतना था कि फूड प्रोड्यूस हो जाए ताकि लोग अपना पेट भर सके, अपने फैमिली का पेट भर सके और अपने कम्युनिटी का पेट भर सके। इसी वजह से किसान किसी एक फसल को चुनते हैं और उसी को बो देते हैं, उसी को खेत में लगा देते हैं। और ये किस पर डिपेंड करता है कि कौन सा फसल चुना जाएगा? ये डिपेंड करता है उस जगह का नेचुरल या ज्योग्राफिकल कंडीशन पर और साथ ही साथ उस जगह के मार्केट कंडीशन पर। मार्केट में किस चीज़ का रिक्वायरमेंट है, कौन सा चीज़ ज़्यादा चाहिए, उसी चीज़ का उत्पादन किसान करते हैं। और उस जगह का ज्योग्राफिकल कंडीशन कैसा है, मतलब वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, ज़मीन कैसा है, मिट्टी कैसी है, इस पर भी डिपेंड करता है कि किसान कौन सा फसल लगाएगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि ज्योग्राफिकल कंडीशन और मार्केट को स्टडी करने के बाद किसान को लगा कि अभी गेहूँ लगाना चाहिए, तो किसान क्या करेगा, अपने बड़े से प्लॉट में पूरे खेत में जितना उसका बड़ा ज़मीन है पूरे खेत में गेहूँ लगा देगा। ये एक स्पेशल टाइप का Agriculture होता है जो कि बहुत बड़े बड़े फार्म्स में किया जाता है, बहुत बड़े बड़े खेतों में किया जाता है, इसीलिए इसको क्रॉप स्पेशलाइजेशन भी कहते हैं। इस टाइप के Agriculture को ब्रॉडली चार कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जिसमें कि पहला है एक्सटेंसिव Agriculture, दूसरा है प्लांटेशन Agriculture, तीसरा है लाइव स्टॉक रैंचिंग और चौथा है डेयरी फार्मिंग। अब चलिए एक एक करके सबके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला क्या है, एक्सटेंसिव Agriculture. इस तरह की खेती डेवलप्ड कंट्रीज में होती है जो कि डेवलप हो चुके हैं। इंडिया डेवलप्ड कंट्री नहीं है, आपको पता होना चाहिए। इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, इंडिया भी डेवलप कर रहा है। इंडिया में इस तरह की खेती बहुत कम ही होती है। इस तरह की खेती ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, रशिया में और यूएसए में किया जाता है। Agriculture लार्ज स्केल पर किया जाता है, बड़े बड़े लैंड होल्डिंग्स होते हैं किसानों के पास, उस पर वो खेती करते हैं और मॉडर्न मशीन्स का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर देखिए बड़े बड़े मशीन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है गेहूँ काटने के लिए। इधर एक मशीन आगे बढ़ रहा है, उधर दूसरा मशीन आगे बढ़ रहा है। ये गेहूँ के पौधों को काटते जा रहा है, उसका थ्रेशरिंग करते जा रहा है और जो गेहूं का दाना है वो दूसरे कंटेनर में जमा होते जा रहा है। ऐसी खेती जनरली उन एरियाज में होती है जो कि स्पार्सली पॉपुलेटेड होता है, जहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़मीन अवेलेबल रहता है खेती करने के लिए और इस तरह की खेती में लेबर इनपुट भी बहुत कम होता है, मतलब लोग बहुत कम काम करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा काम मशीन ही कर देते हैं। एक्सटेंसिव Agriculture में टोटल प्रोडक्शन लार्ज होता है, मतलब ओवरऑल अगर हम देखें तो ज़्यादा फसल इससे निकलती है।
लेकिन अगर हम पर हेक्टेयर कैलकुलेट करें तो पर हेक्टेयर यील्ड काफ़ी कम होता है कंपैरेटिवली। इस बात को चलिए एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। इधर लिख देते हैं सबसिस्टेंस Agriculture, इधर कमर्शियल Agriculture. एक किसान है जो कि अपने एक हेक्टेयर खेत में सबसिस्टेंस Agriculture करता है और दूसरे के पास दस हेक्टेयर ज़मीन है जो कि कमर्शियल Agriculture करता है। दोनों अपने खेत में गेहूं लगाया, इसका प्रोडक्शन हुआ पाँच टन और इसका प्रोडक्शन चालीस टन। अब देखिए ज़मीन तो दस गुना है लेकिन प्रोडक्शन दस गुना नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये कमर्शियल Agriculture है। कमर्शियल Agriculture के केस में पर यूनिट हेक्टेयर या पर यूनिट लैंड मास जो है वो प्रोडक्शन कम होता है सबसिस्टेंस Agriculture के मुकाबले। यहाँ पर पर यूनिट हेक्टेयर पाँच टन हो रहा था, लेकिन इस केस में पर यूनिट हेक्टेयर जो है वो चार टन ही प्रोडक्शन हो पा रहा है। इस तरह की खेती में अधिकतर किसान साल भर में एक या दो फसल उगाते हैं और उसको मार्केट में बेचते हैं। फसल जैसे कि corn, oats, wheat, oil seed, ये सब मेन क्रॉप्स है, मेन ऐसे फसल हैं जिनका एक्सटेंसिव Agriculture किया जाता है। इस तरह की खेती के लिए प्रॉपर स्टोरेज फैसिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। रखने के लिए जगह होना चाहिए क्योंकि टोटल प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर अनाज रखने के लिए जगह नहीं होगा तो अनाज खराब हो जाएगा। When animals are reared along with the cultivation of land, it is known as mixed farming. जब किसान खेती के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं, इस तरह की खेती को मिक्स्ड फार्मिंग कहते हैं। किसान दोनों तरह की फसलें लगाते हैं, फूड क्रॉप भी लगाते हैं और फॉडर क्रॉप भी लगाते हैं। फूड क्रॉप कहने का मतलब क्या हुआ? जिससे अनाज मिलता है। और फॉडर क्रॉप कहने का मतलब क्या हुआ? जिससे पशुओं को चारा मिलता है। कुछ ऐसे भी फसल है जिससे कि फूड भी मिलता है और चारा भी मिलता है, जैसे कि मकई का फसल। मकई का जो दाना होता है उसको हम लोग फूड के तरह इस्तेमाल कर लेते हैं और जब मकई का प्लांट होता है उसको पशु खा जाते हैं। इस तरह की खेती से किसान का इनकम बढ़ता है। इस तरह की खेती कॉमनली अर्जेंटीना में, ईस्टर्न यूएसए में, New Zealand, South Africa, South East Asia, India, South East Australia और वेस्टर्न यूरोप में की जाती है। डू you know में देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में बताया गया है। क्या होता है ऑर्गेनिक फार्मिंग? ऑर्गेनिक फार्मिंग उस तरह की खेती को कहते हैं जिसमें कि केवल ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का ही इस्तेमाल किया जाता है, किसी तरह के केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग आजकल के समय में बहुत पॉपुलर हो चुका है। सब लोग ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक करते रहते हैं कि मुझे ऑर्गेनिक खाना है। इस तरह की खेती में ऑर्गेनिक मैन्योर का इस्तेमाल किया जाता है और नेचुरल पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इस तरह की खेती में ना तो फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल होता है, ना किसी केमिकल्स का इस्तेमाल होता है और ना ही जेनेटिकली मॉडिफाइड बीजों का इस्तेमाल होता है। क्या होता है जेनेटिकली मॉडिफाइड बीज? हम आपको पढ़ाए थे एच वाई वी सीड्स के बारे में, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स। ये सब सीड्स कैसे बनाए जाते हैं? इनके जेनेटिक्स में मॉडिफिकेशन किया जाता है ताकि इनका साइज बढ़ जाए और प्रोडक्शन का क्वालिटी बढ़ जाए। लेकिन ऑर्गेनिक फार्मिंग में इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है, जो नॉर्मल सीड्स होते हैं उन्हीं का इस्तेमाल किया जाता है।
कमर्शियल Agriculture का दूसरा टाइप है प्लांटेशन Agriculture. क्या होता है प्लांटेशन Agriculture? इस तरह के Agriculture में बड़े बड़े प्लांटेशन बनाए जाते हैं, उससे जो प्रोडक्ट निकलता है उसका इस्तेमाल लोकली नहीं किया जाता है, उसको बाहर के देशों में या बाहर के एरियाज में एक्सपोर्ट किया जाता है। वही यहाँ पर बताया गया कि प्लांटेशन जो है वो एक लार्ज फार्म को या बहुत बड़े स्टेट को कहते हैं। जैसे कि ये बहुत बड़ा फार्म है, इसमें चाय की खेती की जा रही है, इसको हम लोग प्लांटेशन कहेंगे। ऐसे प्लांटेशन यूजुअली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज में पाए जाते हैं। यहाँ पर ऐसी फसलें उगाई जाती है जिनको दूर के मार्केट्स में सेल किया जाता है, ये लोकल कंजम्पशन के लिए नहीं उगाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए इंडिया के असम में जो चाय का प्लांटेशन है उसमें चाय की खेती होती है, वहाँ से बहुत सारा चाय पत्ती निकलता है, लेकिन उसका मोटिव क्या होता है, मेन मकसद क्या होता है, उस चाय पत्ती को पूरे इंडिया में सप्लाई करना, बाहर के देशों में भी भेजा जाता है। इतनी बड़ी मात्रा में जो प्रोडक्शन किया जा रहा है इसको लोकल मार्केट में सेल करने के लिए नहीं किया जा रहा है। प्लांटेशन एक well organise system of agriculture होता है जहाँ पर किसी एक ही फसल को उगाया जाता है। अगर टी प्लांटेशन है तो वहाँ पर केवल चाय पत्ती ही उगाया जाएगा, अगर कॉफ़ी प्लांटेशन है तो वहाँ पर केवल कॉफ़ी उगाई जाएगी, और अगर रबर प्लांटेशन है तो वहाँ केवल रबर उगाया जाएगा। इस तरह के सिस्टम में एक ही फसल से कंटिन्यूसली किसान सालों साल पैसा कमाते रहते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा कैपिटल का भी ज़रूरत पड़ता है, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है, पूंजी बहुत ज़्यादा होना चाहिए किसान के पास, और साइंटिफिक मेथड से फार्मिंग करना पड़ता है। अगर किसान ट्रेडिशनल मेथड से ये वाला फार्मिंग करेगा तो उसका उपज उतना नहीं मिलेगा और फ़ायदा भी उतना नहीं मिल पाएगा। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी अच्छा होना चाहिए, क्योंकि ये खेती अधिकतर होती है पहाड़ों पर। वहाँ से चाय पत्ती को ढोकर मार्केट तक ले जाने के लिए रास्ता अच्छा होना चाहिए, नहीं तो फिर इतना प्रोडक्शन का कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। इफ़िशियंट मैनेजमेंट होना चाहिए, मैनेजमेंट अच्छे से होना चाहिए, और जो लेबर है वो लो कॉस्ट में मिलने चाहिए, कम खर्चीले होने चाहिए और स्किल्ड भी होने चाहिए, उनको काम भी करना आना चाहिए। प्लांटेशन Agriculture दुनिया के ऐसे हिस्सों में किया जाता है जो कि हॉट और ह्यूमिड होता है। इसमें कई सारे क्रॉप्स आते हैं, जैसे कि कॉफ़ी का प्लांटेशन होता है, रबर का प्लांटेशन होता है और टी का प्लांटेशन होता है। इस तरह की खेती में जो अधिकतर प्रोसेसिंग वर्क होता है वो प्लांटेशन साइट पर ही हो जाता है। मतलब अगर चाय पत्ती की खेती हो रही है तो यहीं से चाय पत्ती पैक हो जाएगा और यहीं से रेडी टू सेल होकर मार्केट में चला जाता है। कमर्शियल Agriculture का तीसरा टाइप है लाइव स्टॉक रैंचिंग। इसका मतलब समझिए, लाइव स्टॉक का मतलब होता है पशु, जिसमें कि भेड़ भी आ सकते हैं, बकरियां भी आ सकती है, गाय बछड़े भी आ सकते हैं। और रैंचिंग का मतलब होता है घेरा लगा देना। अगर हम फेंस लगा के किसी एरिया को घेर देते हैं, किसी एरिया को कवर कर देते हैं, बंद कर देते हैं, तो इसको रैंच कहते हैं। लाइव स्टॉक रैंचिंग भी कमर्शियल Agriculture का एक पार्ट है। इसमें फार्म एनिमल्स को बहुत बड़े एरिया में ग्रेजिंग करवाया जाता है, उनको चराया जाता है। इनको चराने से ये ग्रो करते हैं, डेवलप करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, इनकी संख्या बढ़ती है। उसके बाद किसान इनको बेचकर मोटा पैसा कमाता है। इस तरह का Agriculture अधिकतर एरिड या सेमी एरिड टेम्परेट रीजन्स में अडेप्ट किया जाता है।
ऐसे रीजन्स में ही इस तरह की खेती की जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ की मिट्टी इतनी ख़राब होती है कि यहाँ पर कोई फसल नहीं उगाया जा सकता है और ऐसे एरियाज़ में पॉपुलेशन भी स्पार्स होता है, बहुत कम लोग ऐसे एरियाज़ में रहते हैं। इस तरह की एक्टिविटी आपको अमेरिका के ग्रासलैंड्स में, साउथ अफ्रीका के ग्रासलैंड्स में, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के ग्रासलैंड्स में देखने को मिलेगी। रैंचेस क्या होते हैं? जैसा कि हम पहले भी बताएं, रैंचेस फेंस को कहा जाता है। एक घेरा बना दिया जाता है जिसमें कि पशुओं को रखा जाता है ताकि वो कहीं भाग ना सके। इसके लिए फेंस में बार्ब्ड वायर यानी कि जो कांटेदार तार होता है वो लगाया जाता है ताकि जानवर बाहर ना जा सके। लाइव स्टॉक जैसे कि शिप, कैटल, गोट, हॉर्स, ये सब कुछ ऐसे जानवर हैं जिनका लाइव स्टॉक रैंचिंग किया जाता है। लाइव स्टॉक से कई सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं जैसे कि मीट, वुल, हाइड्स और स्किन, और इसको दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में एक्सपोर्ट किया जाता है। चौथा है डेयरी फार्मिंग। डेयरी फार्मिंग क्या होता है आपको पता ही होगा। ये एक स्पेशल टाइप का Agriculture है जिसमें कि लार्ज स्केल में मिल्क का प्रोडक्शन किया जाता है। ये एक लेबर इंटेंसिव एक्टिविटी है, मतलब इसमें बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है पशु की देखभाल करने के लिए, दूध निकालने के लिए, साफ सफाई करने के लिए। पूरे दुनिया में इंडिया सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर है, मतलब सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन भारत में ही होता है। और न्यूजीलैंड एक ऐसा देश है जो कि सबसे ज़्यादा दूध को एक्सपोर्ट करता है, मतलब दूसरे देशों में भेजता है। एक मैप यहाँ पर दिया गया है जिसमें कि इंडिकेट करके बताया गया है कि किन किन देशों में अधिकतर राइस की खेती होती है और किन किन देशों में गेहूं की खेती होती है। इस वाले मैप को स्टडी कर लीजिएगा, आपके बुक में साफ-साफ दिखेगा। तो फाइनली हमने part 1 और part 2 मिलाकर यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। इसके आगे के टॉपिक्स हम लोग part 3 में पढ़ेंगे। अगर आपको part 3 भी चाहिए तो कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने अनअकैडमी फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। मेकी मनी सर्च करने सबसे ऊपर मेरा प्रोफाइल आ जाएगा, फॉलो कर लेंगे तो जितना भी लाइव क्लासेस होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। लेफ्ट साइड में क्लिक करके आप SST का PLAYLIST ओपन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगली क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।